नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। एक बहुत ही बेहतरीन और महत्वपूर्ण सेशन के साथ आपके सामने उपस्थित हैं। चर्चा करेंगे अपने पड़ोसी देश पाकिस्तान के बारे में। पाकिस्तान के अंदर में सड़कों पर जो है लोगों का हुजूम उमड़ा हुआ है और दो हफ्ते में पाकिस्तान के अंदर कुछ बड़ा होने वाला है, ऐसे संकेत आ रहे हैं। फिलहाल भारत के अगर पड़ोसियों की अगर हम बात करें तो बांग्लादेश का नाम सबसे पहले निकल कर आता है, क्योंकि बांग्लादेश के अंदर तख्ता पलट कर दिया गया है। शेख हसीना की सरकार को हटाकर अंतरिम सरकार बिठा दी गई है। और ऐसा ही नहीं, भारत के साथ जलीय सीमा साझा करने वाला देश मालदीव, उसके अंदर भी राष्ट्रपति हैं वहां के मोहम्मद मुइजू, और वो भी कहते हुए नजर आते हैं कि लोग उनकी सरकार को गिराना चाहते हैं, उन्हें राष्ट्रपति पद से हटाना चाहते हैं। भारत के पड़ोस के अंदर बांग्लादेश के अंदर जो कुछ हुआ था, तो बांग्लादेश से शायद अब प्रेरणा लेकर पाकिस्तान निकल चुका है, क्योंकि पाकिस्तान और बांग्लादेश जो हम आज दो देश देखते हैं, उन्नीस सौ सैंतालीस में विभाजन के बाद ये एक ही देश हुआ करता था। इसको जानते थे हम पूर्वी पाकिस्तान के नाम से और ये था पश्चिमी पाकिस्तान। लेकिन 1971 में भारत की मदद से बांग्लादेश एक अलग नया देश बनकर निकलता है। और अब जब देखा पाकिस्तान के लोगों ने कि बांग्लादेश जो कि हमसे ही अलग हुआ था, उसने अपने खिलाफ हो रहे किसी काम को लेकर या फिर सत्ता के अंदर परिवर्तन अपने दम पर कर दिया है, तो शायद पाकिस्तान भी निकल कर आया। पाकिस्तान एक ऐसा देश है जहां जो कंट्रोलिंग पावर है वो असल में सेना के हाथ में होती है। सेना जो है पाकिस्तान के अंदर लगभग लगभग सब कुछ कंट्रोल करती है। यहाँ तक कि जो विदेशी मामले जो होते हैं वो भी पाकिस्तान के अंदर सेना के द्वारा ही कंट्रोल किए जाते हैं। सेना के द्वारा एक अपना पपेट बिठाया जाता है, कठपुतली बिठाई जाती है, जिसको हम जानते हैं पाकिस्तान के प्रधानमंत्री के नाम से, जो कि फिलहाल शहबाज शरीफ कुर्सी पर बैठे हुए हैं। और इन दोनों को ही पाकिस्तान के अंदर कंट्रोल करने वाली जो पावर है उसको हम जानते हैं अमेरिका के नाम से, क्योंकि अब जो है वो किसी से छुपा हुआ नहीं है। जब बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना ने चिल्ला चिल्ला कर कहा था कि अमेरिका जो है उनकी सत्ता को हटाना चाहता है, और इतना ही नहीं, इमरान खान पहले ही बोल चुके थे कि अमेरिका उनकी सरकार को गिराना चाहता है, और उसके बाद इमरान खान की जो पार्टी थी उसका पार्टी सिंबल तक छीन लिया जाता है, पार्टी का नाम तक छीन लिया जाता है, और इमरान खान के जो समर्थक सांसद हुआ करते थे उनको इंडिपेंडेंटली चुनाव लड़ना पड़ता है, और वो इंडिपेंडेंट चुनाव लड़ते हैं, जीतते हैं। और जब पाकिस्तान के अंदर वोट की गिनती का नंबर आता है तो उसके अंदर सेना घुस जाती है और धांधलेबाजी करके शहबाज शरीफ की सरकार को फिर से बना दी, बना देती है। फिलहाल अमेरिका के चलते जो इमरान खान के ऊपर आरोप लगते हैं और आरोप लगने के बाद इमरान खान जेल के अंदर लगभग 400 दिनों से चल रहे हैं। अब जेल के अंदर हैं इमरान खान, और न्यूज जो आप देखते हैं जो कि फिलहाल इंटरनेशनल रुख जो है वो अपना चुकी है, अंतर्राष्ट्रीय खबर ये बन चुकी है। आप देखते हैं news, supporters clash with cops at PTI rally. जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नाम की इमरान खान की पार्टी है, उस पार्टी के समर्थकों द्वारा एक रैली का आयोजन किया जाता है और इतनी ज़बरदस्त ये रैली होती है, हज़ारों की संख्या में भीड़ इकट्ठी होती है और इतना ही नहीं, पुलिस के साथ झड़पें, इनको रोकने के लिए जो इंतज़ाम पुलिस के द्वारा किया, किए गए थे, वो सारे इंतजामों को ध्वस्त करते हुए ये रैली ऐलान कर देती है। ये बहुत बड़ा जो है काम हुआ है पाकिस्तान के अंदर और रैली के जो आयोजन, आयोजक लोग थे उनके द्वारा दो हफ़्ते का समय दिया गया है आर्मी और सरकार को कि दो हफ़्ते के अंदर अगर इमरान खान को जेल से रिहा नहीं किया जाता है तो ये लोग जो है खुद ही जेल जाकर इमरान खान को रिहा कराएँगे। क्या है पूरा मामला समझेंगे? ये आपको व्यक्ति तस्वीर के अंदर दिखाई देते हैं, नाम है इनका गंडापुर। गंडापुर इनका नाम है, जो कि पाकिस्तान का खैबर पख्तूनख्वा जो क्षेत्र आता है उस क्षेत्र से ये जो हैं मुख्यमंत्री की भूमिका वहाँ पर निभाते हैं और इमरान खान की पार्टी के ये समर्थक हैं। इन्हीं के द्वारा रैली का आयोजन किया गया था और न्यूज आप देखते हैं ptijalsa के नाम से इस रैली का नाम दिया गया था। Gandapur issues two week deadline, दो हफ्ते की डेडलाइन जो है वो दे दी गई है सरकार को, आर्मी को, फॉर इमरान खान रिलीज की इमरान खान को जेल से रिहा कर दिया जाए। ये जो खैबर पख्तूनख्वा के मुख्यमंत्री, पूरा नाम है इनका अली अमीन गंडापुर, इन्होंने आर पाई आर पार की लड़ाई का ऐलान कर दिया है। चेतावनी दी है कि अगर दो हफ्ते में इमरान खान कानूनी तौर पर रिहा नहीं होते हैं तो वो खुद इन्हें अपने हिसाब से आज़ाद करा लेंगे। ये तस्वीर बहुत कुछ अपने आप में बयां कर देती है। जहाँ तक जमीन पर नजर जाती है वहाँ लोगों का हुजूम ही हुजूम दिखाई देता है। रात का अंधेरा और इतने सारे लोग इमरान खान के समर्थन में जब हैं तो वो जानते हैं कि आप समझ सकते हैं कि इमरान खान को प्यार करने वाले पाकिस्तान में आज भी हैं। इमरान खान भले ही जेल में क्यों ना हो। इस तस्वीर के अंदर आप देखते हैं इनको रोकने के लिए ये कंटेनर्स वगैरह लगाए गए थे पुलिस के द्वारा, जिन कंटेनर को भीड़ के द्वारा नीचे फेंक दिया गया। डिफीट इलीगल ऑब्स्टेकल्स लोग सोशल मीडिया पर कहते हैं कि जो इन्हें रोकने के लिए अवैध तरीके से ऑब्स्टेकल्स लगाए गए थे उनको पार करके ये जा रहे हैं। लोग जो है निकल कर आते हैं और इस रैली से लोगों को काफी आशा है कि पाकिस्तान को ये लोग बचा लेंगे, इमरान खान को ये लोग छुड़वा लेंगे। सोशल मीडिया के ऊपर जबरदस्त तरीके से लोग पोस्ट कर रहे हैं। तस्वीरों के अंदर हाथ में झंडे लिए, चाहे बच्चे हो, चाहे बूढ़े हो, चाहे जवान हो, सभी लोग, इतना ही नहीं बल्कि महिलाएँ जो हैं वो भी बढ़ चढ़कर इमरान खान की रिहाई के लिए पार्टिसिपेट इस रैली के अंदर कर रही हैं। इतना ही नहीं, अमेरिका जैसे जो ओवरसीज देश हैं, अमेरिका के अंदर आप देखते हैं इमरान खान के समर्थन में पाकिस्तानी जो लोग अमेरिका के अंदर रहते हैं उनके द्वारा एक वाहन की रैली निकाली गई। इमरान खान का समर्थन विदेशों से भी किया जा रहा है। आप देखते हैं तहरीक इंसाफ पार्टी के जो इमरान खान लीडर हैं, उन्हें थाउजेंड ऑफ सपोर्टर्स जो हैं वो डिमांड कर रहे हैं कि रिलीज कर दिया जाए। TRT World Now, international newspapers जो हैं, इंटरनेशनल जो न्यूज एजेंसी हैं, चाहे अल जजीरा है चाहे और कोई है, तमाम न्यूज एजेंसीज के द्वारा इस खबर को कवर किया गया है और ये एक बहुत बड़ी खबर बन जाती है। इनके द्वारा रैली के अंदर जो साफ स्पष्ट शब्दों में बोला गया, यदि आप देखें तो ये साफ कहते हैं अगर आसिम मुनीर के पीछे सात लाख फौज है। अब ये आसिम मुनीर कौन है? तो पाकिस्तान की आर्मी के जनरल हैं आसिम मुनीर, जो कि फिलहाल आर्मी को इनकी को कंट्रोल करते हैं। तो इनके द्वारा साफ ऐलान किया जाता है कि अगर आसिम मुनीर के पीछे सात लाख फौज है तो इमरान खान के पीछे 25 करोड़ आवाम है कि 25 करोड़ लोगों को लेकर ये जाएँगे और इमरान खान को रिहा कर लेंगे। कुल मिलाकर जो नाराजगी यहाँ दिखाई गई है वो सिर्फ सरकार से नाराजगी नहीं दिखाई गई है, बल्कि जो सेना है पाकिस्तान की उससे भी खासी नाराजगी इस सेंटेंस के अंदर दिखाई देती है पाकिस्तान के लोगों के। आप देखते हैं if Imran Khan is not legally released in two weeks, दो हफ्ते का अल्टीमेटम दे दिया गया है और पाकिस्तान के अंदर जो कुछ बड़ा होने वाला है दो हफ्ते में, इसी के चलते आज आपके साथ ये सेशन हम साझा कर रहे हैं। पाकिस्तान का यदि आप मैप देखें तो ऊपर हमारे भारत के जम्मू कश्मीर वाला जो क्षेत्र है उससे जुड़ा हुआ जो प्रांत है, इनका जो राज्य है, उसको जाना जाता है खैबर पख्तूनख्वा के नाम से, और इसी के नीचे इस्लामाबाद जो है वो राजधानी इनकी जुड़ी हुई है। पंजाब राज्य इनका आ जाता है। और अगली रैली जो की जा रही है ये असल में यहीं पर रैली हुई थी इस्लामाबाद की तरफ चलते हुए, और अगर नहीं छोड़ा जाता है तो अगली रैली बताई जाती है कि लाहौर में अगली रैली जल्द ही ये आयोजित करने वाले हैं और पाकिस्तान के लोगों को फिलहाल की जो सरकार है उसके खिलाफ एकजुट करने के लिए ये पूरी तरह से जुटे हुए हैं। आप देखते हैं तेरह मार्च 2024 की ये खबर है, जो गंडापुर नाम के इनके जो मुख्यमंत्री हैं ये मिलते हैं शहबाज शरीफ सरकार के लोगों से और कहते हैं, शहबाज शरीफ के साथ इनकी मुलाकात आपको दिखाई दे रही है, और इनसे रिक्वेस्ट करते हैं कि इमरान खान को जो है जेल से रिहा कर दिया जाए, लेकिन इनकी बात पर सुनवाई नहीं होती है। जब सुनवाई नहीं होती है तो ये मजबूरी में आकर इस प्रकार की जो रैलीज का आयोजन फिलहाल किया जा रहा है इसको करने में विवश हो जाते हैं। लगभग 400 दिन से पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान जेल में बंद हैं। उनके ऊपर काफी सारे जो हैं वो आरोप लगाकर उनको जेल भेजा गया है। सबसे पहला जो आरोप बताया जाता है वो सबसे बड़ा आरोप इनके ऊपर जो बताया जाता है वो है साइफर मामला। साइफर मामला असल में ये मामला है कि उनके ऊपर आरोप है कि अमेरिका का एक दस्तावेज, गोपनीय दस्तावेज इन्होंने पब्लिक के सामने पेश कर दिया था, जो कि इनके ऊपर आरोप बना था। दूसरा आरोप इनके ऊपर बनता है तोशाखाना भ्रष्टाचार वाला। असल में कोई भी देश का प्रधानमंत्री या कोई डिप्लोमेट दूसरे देश में जाता है, उसे कोई उपहार या गिफ्ट मिलता है तो वो उनकी पर्सनल प्रॉपर्टी ना होकर वो देश की प्रॉपर्टी होती है। इनके ऊपर आरोप है कि इन्होंने उन चीजों को बेच दिया था और साथ में अपने निजी प्रयोग में उन चीजों को ले लिया था। तीसरा इनके ऊपर जो बड़ा आरोप है वो ये है कि एक किसी संस्था ने इन्हें जमीन दान में दी थी एक यूनिवर्सिटी का निर्माण करने में, और इनके ऊपर आरोप है इन्होंने उस भूमि का जो उपयोग है वो अपने निजी चीजों के लिए, अपने निजी हित के लिए कर लिया था। इस प्रकार के भ्रष्टाचार के आरोप इनके ऊपर तमाम खुले थे और कोर्ट जो है पाकिस्तान की सो कॉल्ड जो इनकी सुप्रीम कोर्ट है वो उसके आदेश पर इन्हें जेल के अंदर डाल दिया जाता है। अब पाकिस्तान के अंदर न्यायपालिका की क्या स्थिति है इसको हम थोड़ा सा जानें। तो पहले जब इमरान खान सत्ता में आए, इमरान खान प्रधानमंत्री बने, तो इमरान खान तमाम केस खुलवा देते हैं शहबाज शरीफ के भाई नवाज शरीफ के ऊपर और नवाज शरीफ देश छोड़कर जाने पर मजबूर हो जाते हैं। उसके बाद इमरान खान की सरकार अमेरिका के सहयोग से गिराई जाती है, शहबाज शरीफ को प्रधानमंत्री बना दिया जाता है, नवाज शरीफ के सारे आरोपों को सिरे से खारिज करवा दिया जाता है सुप्रीम कोर्ट से और इमरान खान के जो केस थे उनको खुलवा दिया जाता है और इमरान खान को जेल में भेज दिया जाता है। ये स्थिति इनके कोर्ट की है। और ऐसा देश जहां पर न्यायपालिका स्वतंत्र रूप से काम ना करे, सरकार की चापलूसी में यदि न्याय न्यायपालिका लगी रहे तो उस देश की स्थिति कैसी होती है? तो बिल्कुल पाकिस्तान जैसी ही होती है। पाकिस्तान के अंदर जो हालात हैं वो बद से बदतर फिलहाल होते हुए जा रहे हैं। और दूसरी ओर पाकिस्तान की जो आर्मी है, आर्मी जो है वो क्या कर रही है इस रैली के खिलाफ, तो आर्मी चीफ भी अपना रुख स्पष्ट कर चुके हैं कि जो लोग इस प्रकार के काम करेंगे या रैली वगैरह का आयोजन करेंगे, पाकिस्तान में बांग्लादेश जैसे हालात यदि बनाने की कोशिश की जाती है तो उनसे निपटने के लिए पाकिस्तान की आर्मी पूरी तरह से तैयार है। हालांकि आपकी क्या राय है इस सब के बीच में, कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं कि पाकिस्तान के अंदर क्या कुछ हो सकता है और क्या कुछ पाकिस्तान के हालात हैं। उम्मीद है साथियों पूरा सेशन आपको अच्छी तरह से समझ में आया हो, पसंद आया हो। वीडियो को लाइक करना, अपने साथियों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर चैनल पर पहली बार पधारे हैं तो परिवार में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।